जेहिंद फटाफट 10 सीरीज में फिर से आपका स्वागत है और आज का जो टॉपिक है वह न्यूट्रिशन एंड हेल्थ से लेटेड है और आज हम लोग वसा या फैट से लेटेड दस MCQ देखेंगे तो आएँ शुरू करते हैं फटाफट 10 वालाप्रस फर्स्ट कोश्टन वसा की घुलन सीलता के संबंध में कौन सा कथन गलत है विचे स्टेट्मेंट इस इनकरेक्ट रिगार्डिंग दा सॉलिवलिटी ओफ है जल में घुलन सील इन गुलन सीलिन और इथर में घुलन सील डी अलकोहल और पेट्रोलियम में घुलन सील् 6 उप्रवक में से कोई नहीं या एक से अधिक पता ना कि कौन सा कफन गलत है इसका सेवितर होगा A, जल में घुलंसील, solubal in water फैट जो है वो, फैट जल में घुलंसील नहीं होता है इंसोलिबल in water होता है तो B, C और D, ये तीनों गतन सही है फैट, क्लोरोफॉर्म, बेंजीन, इथर, अलकोहल और पेट्रोलियमे घुलंसील होता है, solubal होता है जिसका सेवितर होगा B A, जल में घुलंसील, जो की गलत है सेकेंड प्रस्ट, मनुस्थ के सरीर में वसा कौन सा कारे करती है वट फंक्शन डच फैट पॉम फाउं, परफॉर्म in the human body A, ये सरीर को उर्जाब परदान करती है B, ये सरीर के तापक्रम को नियंतित रखती है C, तवचा के अंदर जम आओकर या उंगों को चोट से बचाती है Stored inside the skin, it protects the organs from injury D, उप्रोक सभी इसका सहल कर होगा, D, उप्रोक सभी ये सारे काम, ये चारों काम, तीनों काम फैट करती है human body में Third question, जन्तु वसाओं के बारे में निमलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है Which of the following statement about animal fat is not true A, अधिकांस जन्तु वसाओं संत्रिप्त होती है Most animal fats are saturated B, या समाने तापर तरवलास्थाम होती है It is in liquid state at normal temperature C, या समाने तापर तोसा वस्थाम होती है It is in solid state at normal temperature D, इनका गलनांक अधिक होता है They have high melting point तो कौन सा कथन सत्य नहीं है Is not true सहीतर होगा B, या समाने तापर तरवलास्थाम होती है या कथन सही नहीं है बाकि जो annual fats होते है वो saturated होते है और liquid state, solid state होते है नॉर्मल temperature पर उनका high melting point होता है इसका सहीतर होगा D, उप्रोग साभी उप्रोग जितने भी तीनों options है ABC, unsaturated, liquid state at normal temperature और low melting point ये तीनों facts सही है about vegetable fats या अबनास्पती पुसाओं के बारे में 5th question एक ग्राम वसा से कितनी उर्जाप राप्त होती है How much energy is obtained from 1 gram of fat A, 5 kilocalorie, 8 kilocalorie, 9 kilocalorie, 12 kilocalorie इसका सहीतर होगा C, 9 kilocalorie एक ग्राम fat से 9 kilocalorie energy मिलती है 6th question शरीर में वसा की कमी से क्या समझा उत्पन होती है What problem arises due to lack of fat in the body A, शरीर की कार्ज छमता में हरास होता है Loss of body efficiency B, शरीर में कमजोरी और सुष्टी Weakness and lethargy in the body C, तोचा समन्दी विमारी है Skin diseases D, उप्रोक सभी All of the above तो इसका सहीतर होगा D, वसा की कमी से ये सारी समझा है शरीर में होती है कार्चमता में रास होता है B, वेडियोक्सेंसी गर जाती है Weakness और लिधार्जी आती है Skin diseases भी होते है तो इसका सहीतर होगा D, All of the above 7th question शरीर में वसा की अधित्ता से क्या समस्थ बनोती है What problem arises due to excess body fat शरीर मोटा हो जाता है Body becomes fat कोलेस्टरोल बढ़ जाता है कोलेस्टरोल राइज़ Atherosclerosis बिमारी हो जाती है A disease called Atherosclerosis occurs D, उप्रोक सभी All of the above तो इसका से उतर होगा D, उप्रोक सभी सरीर मोटा हो जाता है कोलेस्टरोल बढ़ जाता है और Atherosclerosis नामग बिमारी हो जाती है इस तो Atherosclerosis में क्या होता है कि बेहन में fat जमा हो जाता है और बेहन जाम होने लगता है आठवा प्रस निम्ली कित्म से कौन सा vitamin के वल वसा के साथ ही पचाया और सोसी तो और पडिवन किया जा सकता है Which of the following vitamins can only be digested, absorbed as well as transported with fats कौन सा vitamin है जो fat के साथ ही digest किया जा सकता है absorb किया जा सकता है और सरी निम्ली का transportation भी हो सकता है vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K उप्रवक्ष में से कोई नहीं या एक से अधिक तो इसका सही उतर होगा E, X से अधिक यहाँ पे A, D, E और vitamin K चार vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K यह वसा में गोलन सील है they are soluble in fats और इनका जो पाचन होता है इन चारो vitamin का पाचन और सोचन और पडिवहन fat के साथ हो सकता है vitamin A, D, E and vitamin K are fat soluble therefore their digestion, absorption and transportation can be done along with fats only तो इसका सही तर होगा E एक से अधिक A, D, E, K यह चारो option होंगे इसमें next question which is the most common type of fat in human diet मानव आहार में वसा का सबसे समाने परकार कोंसा है triglyceride, diglyceride, monoglyceride, pentaglyceride तो इसका सही उतर होगा A, triglyceride और tenth question निमलिखीत में से किस खाद पदार्थ में और संत्रिप्त वसा सामिल है which of the following foods contain unsaturated fat A, वनस्पती तेल, vegetables B, mons, meats C, मखन, butter D, dairy, उत्पाथ, dairy products तो इसका सही उतर होगा A, वनस्पती तेल या vegetable ads बाकि जो तीन options है meat, butter, dairy products इस सब में saturated fat मिलता है तो यह था आज का फटा फट 10 जो mainly fat पैदा ही था अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like जरू करे share करे और comment करना न भूले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब पर ले आपको बता दे कि अगला जो वीडियो होगा वो nutrition and health cellular vitamin cellular 10 mcq अगले वीडियो में आएंगे thanks for watching